पूरे दिन आपको किन किन संघर्षू से गुजरना पड़ेगा साथ ही किन उपाईउं को करके आप परिशानियों से छुटकारा पा सकते हैं तो चली शुरू करते हैं हमारा ये खास शो और जानते हैं आपका आज का राशी फल क्या रहीगा मेश राशी आलसे और उनींदापन आप पर हावी हो सकता है शांत और सैयमित रहें क्योंकि आपके आसपास के लोग आपको उकसाने की कोशिश कर सकते हैं वित्य संकट आप पर हावी हो सकते हैं उपाय आज भगवान शिप की आराधना करें विशब राशी आज आपको अपनी जुबान का इस्तेमाल करते समय बहुत साबधान रहना होगा कोशिश करें कि बहुत जादा तीखे शब्द ना बोलें आज स्वास्त से जुड़ी समस्याएं आपके लिए परिशानी बन सकती हैं मिथुन राशी आज आप खुद को सामाजिक मेल जोल में व्यस्त पाएंगे आप मुखर चरित्र को पसंद नहीं कर सकते हैं केवल एक मुलाकात के आधार पर निर्ने ना लें उपाए आज रुद्र गायतरी मंत्र का 108 बार जाप करें करक राशी अपने प्रिये जनों के साथ बाहर घूमने की योजना बनाने के लिए एक अच्छा दिन है आर्थिक रूप से कोई नया प्रोजेक्ट आपको अच्छा मुनाफ़ा दिलाएगा पैसो के मामले में सावधान रहें सिंग राशी वेतन में व्रिद्धी से आपको आर्थिक रूप से इस्थिर महसूस करने में मदद मिले की स्वास्ति की इस्थिती में सुधार होगा अपने साथी के साथ इमानदार और खुले रहने की कोशिश करें उपाय आज सूरे मंत्र का लाल चंदन की माला पर 108 बार जाप करें कन्या राशी वित्तिय इस्थिती में सुधार होगा निजी जीवन में आपके रिष्टे मजबूत होंगे आज फास फूट खाने से बचे उपाय काले कपड़े ना पहने रिष्वत खोरी से बचे तुला राशी लोग आपको नुकसान पहुचाने की कोशिश कर सकते हैं सुरक्षित खेल खेले और अपनी राय स्पष्ट डखे एकागरता और दवा आपको ज्यान प्राप्त करने में मदद करेगी उपाय आज खोटे सिक्के पानी में बहाएं व्रिश्वक राशी आज आलस से और उनीदा पन आप पर हावी रहेगा आज आपके प्रिये जन आप से कुछ मदद मांग सकते हैं आर्थिक रूप से आप अपनी शमता से जादा ना करें उपाय प्रतिदिन मंदिर में जाकर भगवान से शमा याचना करें धनू राशी आज आपके रिष्टे में उल्जने पैदा होने वाली हैं अपनी जुबान पर काबू रखें पदोनती की उम्मीद की जा सकती है उपाय आज बादाम अंगीठी चिम्टा तवा आदी का दान करें मकर राशी आप अपने आसपास नए संपर्ग बनाने में व्यस्थ रहेंगे नई चीजों को आजमाना अच्छा है अपने कमफर्ट जोन से बाहर निकलना भी अच्छा है उपाय दक्षिन मुखी श्री हनमान जी के दर्शन करें कुम्ब राशी धन की बर्बादी की आशंका है दवाईयों का सेवन आपके स्वास्ते को नुकसान पहुँचा सकता है स्वास्ते संबंधी समस्याएं उत्पन हो सकती है उपाय आज गेहूं गुड केले का दान करें मीन राशी आज आपके वरिष्ट आपको जो प्रोजेक्ट सौपेंगे उनमें आप सफल होंगे आर्थिक रूप से कोई नया प्रोजेक्ट आपको अच्छा पैसा कमाने में मदद करेगा स्वास्ते इस्थिती में सुधार देखने को मिल सकता है उपाय आज श्री राम रक्षा कवच का पाठ करें जाहिर है आज की समय में बहुत से ऐसे लोग हैं जो राशी फल में विश्वास रखते हैं और उनकी राशी उनके लिए कारगर भी साबित होती है ऐसे लोगों के लिए हम रोजाना अपना ये शोर लेकर आते ही ताके वो अपनी दिन चर्या को जान सके खेर आज के राशी फल में वस इतना ही देश दुनिया की तमाम खबरों की जानकारी के लिए आप देखते रहें सीर्यूस भारत हर खबर आपके साथ आपके हाँ